हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में दोस्तों आप सीखें कि किसी भी पिक्चर को आप बिना टाइप किए हुए टेक्स्ट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं वीडियो शुरू करता हूं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको जिस पिक्चर को टेक्स्ट में कन्वर्ट करना है उसको आपको अपने मोबाइल के कैमरा से क्लिक कर लीजिए और अपने कंप्यूटर के अंदर उसे ले आइए, या फिर अगर अगर जो आपके पास प्रिंटर है तो उससे आप स्कैन कर लीजिए और अपने कंप्यूटर में उसे सेव कर लीजिए। इतना काम करने के बाद दोस्तों चलिए मैं आपको समझाता हूँ कि आप किसी पिक्चर को टेक्स्ट में कैसे कन्वर्ट कर सकते कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं डेस्कटॉप पर आ जाता हूँ और डेस्कटॉप पर आने के बाद दोस्तों मैंने अपना कंप्यूटर में इंटरनेट को कनेक्ट कर लिया, तो आप भी अपने कंप्यूटर में इंटरनेट को कनेक्ट कर लीजिएगा। और उसके बाद दोस्तों आपको अपना क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना करना चलिए मैं अपना क्रोम ब्राउज़र को मैं ओपन करता हूँ। जैसे कि आप देखें मैं क्रोम ब्राउज़र को यहाँ पर ओपन किया हूँ दोस्तों। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद दोस्तों आपको देख सकते हैं कि यहाँ पर जहाँ पर आपका ईमेल आईडी लॉगिन होता है दोस्तों, उसके बगल में गूगल ऐप्स के नाम से एक आइकन मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ड्राइव पर क्लिक करना है। ड्राइव पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यह ओपन हो जाएगा हो जाएगा जैसे कि आप देख रहे हैं। इसमें दोस्तों आपको न्यू पर क्लिक करना है। न्यू पर क्लिक करने के बाद आपको फाइल अपलोड पर क्लिक करना है और आप जो पिक्चर को टेक्स्ट में कन्वर्ट करना चाहते हो उसको आपको सिलेक्ट कर लेना। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ओपन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यह जो आपका जो फोटो रहेगा इसमें आपको अपलोड होगा। तो यहाँ पर इसका प्रोसेसिंग चल रहा है दोस्तों, तो आप यहाँ पर इंतजार कीजिएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पर पिक्चर अपलोड हो चुका है। जैसे कि आप देखें कि यहाँ पर मेरा कंप्लीट लिखा चुका है, यहाँ पर ग्रीन का बॉक्स भी टिक हो, हो चुका है दोस्तों। इतना काम करने के बाद दोस्तों आपको अपने पेज को एक बार रिफ्रेश करना। चलिए मैं अपने पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ और आप देख सकते हैं कि जो पहला वाला पिक्चर है दोस्तों वही मैंने अपलोड किया था। तो इस पर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ओपन विथ पर क्लिक करना है। ओपन विथ पर क्लिक करने के बाद आप, आपको यहाँ पर गूगल डॉक्स पर इस, इसको आपको क्लिक कर कर इसमें आपको अपने फ़ोटो को ओपन करना। चलिए मैं क्लिक कर दिया हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर प्रोसेसिंग हो रहा है, तो इसमें इस समय आपको इंतज़ार करना है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा जो फोटो था यहाँ पर अपलोड हो चुका है और आप देख रहे हैं कि जो कुछ इस टाइप से यहाँ पर मैंने अपलोड कर दिया हूँ। और देख सकते हैं कि नीचे में जो भी इस फोटो के अंदर लिखा हुआ है दोस्तों और यहाँ पर टाइप होकर आ चुका है दोस्तों। कुछ इस टाइप से आप किसी भी पिक्चर को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर, कर, कर सकते हैं। तो इतना काम करने के बाद दोस्तों चलिए मैं अपना जो भी टेक्स्ट को इस सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद दोस्तों इसको आपको Ms word के अंदर इसको पेस्ट करना है। चलिए मैं अपना Ms word को मैं ओपन कर लेता हूँ कुछ इस टाइप से और इसको Ms word के अंदर जा कर के इसमें पेस्ट में कर देता हूँ। Ms word के अंदर कंट्रोल we के साथ मैंने पेस्ट कर दिया है और इसको कंट्रोल ए से सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसका जो साइज़ है उसको मैं बढ़ा देता हूँ। और इसमें दोस्तों अब मैं चाहूँ तो अपने हिसाब से इसमें एडिटिंग कर सकता हूँ। चलिए इसका साइज़ को मैंने बढ़ा दिया है, इसको मैं एडजस्टमेंट कर देता हूँ कुछ इस टाइप से।
और जो भी अगर जो आपको मैटर इसमें लग रहा है कि ये गलती गलती टाइप कर दिया तो इसको आप डिलीट भी कर सकते हैं। चलिए मैं कुछ कुछ मैटर को यहाँ पर मैं डिलीट कर देता हूँ और इसको मैं अपने हिसाब से इसमें एडजस्टमेंट कर लेता हूँ दोस्तों। तो कुछ इस टाइप से दोस्तों इतना काम दोस्तों आपको हमेशा करना होगा, क्योंकि ये तो आपको करना ज़रूरी है दोस्तों। इसमें आपको अपने हिसाब से कस्टमाइज़ करना ही होगा। चलिए मैं अपना हिसाब से इसमें कस्टमाइज़ कर देता हूँ। जो भी अगर जो मैटर आपको लग रहा है कि गलती हो चुका है तो इसको आप अपने कीबोर्ड से डिलीट कर सकते हैं, या फिर अगर जो आपको सुधारना है तो आप सुधार भी कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए मैं कुछ इस टाइप से मैं अपना जो भी मैटर को यहाँ पर एडजस्टमेंट कर दिया हूँ दोस्तों, और कुछ इस टाइप से इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, इसका साइज़ को कुछ और मैं बढ़ा लेता हूँ और कुछ इस टाइप से देख सकते हैं कि यहाँ पर आ चुका दोस्तों, जो कि आपने देखा था मेरे पिक्चर में लिखा हुआ था दोस्तों। इतना काम करने के बाद दोस्तों अब चलिए मैं इसको सेव कर लेता हूँ ताकि इसको हम यूज़ भी कर सकते हैं। सेव करने के लिए आपको फाइल पर क्लिक करना है। फाइल पर क्लिक करने के बाद आपको सेव पर क्लिक करना है और आपको अपना लोकेशन को सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आप लोकेशन में सेव करना चाहते हैं। चलिए मैं लोकेशन को सिलेक्ट कर चुका हूँ और इसको आपको पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर सेव करना। चलिए मैं सेव कर लेता हूँ। तो दोस्तों आपने देखा कि आप किसी पिक्चर को बिल्कुल आसानी से बिना टाइप किए हुए उसे टेक्स्ट में कन्वर्ट कर, कर सकते हैं, चाहे उस पिक्चर में हिंदी में लिखा हुआ रहे, चाहे इंग्लिश में लिखा हुआ रहे, यानी किसी भी लैंग्वेज में लिखा हुआ रहेगा तो उसको आप कुछ इस टाइप से उसे टेक्स्ट में कन्वर्ट कर लीजिएगा और Ms word के अंदर लाकर उसको पेस्ट कर दीजिएगा और उसमें आप अपने हिसाब से उसमें एडिटिंग कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो वीडियो अगर जो आपको ठीक लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि कंप्यूटर से इसी प्रकार से वीडियो बनाते रहते हैं। वीडियो पर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।